हेलो दोस्तों, तो आपकी बैक टू बेसिक सीरीज जो अब चल रही है उसमें आज हम ज्योग्राफी शुरू करेंगे। एंड ज्योग्राफी में हम एक टॉपिक शुरू करेंगे, Geomorphic Processes and Landforms. तो अगले कुछ हफ्ते हम आपका एनसीईआरटी के ये दो टॉपिक्स, ये दो चैप्टर्स को एंटायरली बहुत ही बेसिक से करेंगे। And why is it called back to basics? मान लीजिए कि आपको बाकी चैप्टर्स के बारे में कुछ भी नहीं पता, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, बहुत ही बेसिक से मैं आपको चीज़ें बताऊंगी ताकि आपको लेक्चर के एंड तक सारा का सारी चीज़ें एग्जैक्टली याद हो जाएं। और हर लेक्चर के एंड में हम एक एक क्वेश्चन भी करेंगे सो that आपको कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी हो जाए। ठीक है, before I start the lecture, दो बातें जो मैंने अपने प्रीक्योर से पहले भी कही थी। I want you to see आज का टू मिनट, वहाँ पे मैंने ट्रॉपिकल फॉरेस्ट अलायंस 2020 डिस्कस किया हुआ है। It's an important topic because बहुत ही कम जगह मेंशनड है ये करंट अफेयर्स में। तो UPSC यूजुअली ऐसे क्वेश्चंस डालता है जो बहुत ही कम जगह मेंशनड हो। दूसरा, जो भी हम अपने 2020 कोर्सेज पे रिबेट दे रहे हैं उसका आज है लास्ट डे जी। तो अगर आप कोर्स लेना चाहते हैं तो आज would be your last day to save some money. ठीक है, तो have a think, have a thought about it as well. चलिए लेक्चर शुरू करते हैं। अब एक चीज़ हमने समझनी है, अर्थ की सरफेस। ठीक है, अर्थ की सरफेस अनइवन क्यों है जी? ठीक है, अनइवन मतलब मान लो सिंपल शब्दों में अगर मैं कहूँ कि कहीं पे पहाड़ हैं, कहीं पे नदियाँ हैं, कहीं पे बहुत बड़े बड़े गड्ढे हैं, है ना। जैसे आप क्रेटर लेक कहते हो इंडिया की कौन सी, लोनार लेक को कहते हो कि बहुत ही बड़े गड्ढे में, बहुत ही बड़े डिप्रेशन में पानी है, है ना। तो हर जगह ये अनइवननेस क्यों है? अनइवननेस का कुछ ना कुछ तो रीज़न होगा ना। और ध्यान देना, यहाँ पे शब्द है अर्थ की सरफेस पे, जो अर्थ की सतह है सबसे ऊपर वाली जिस पे हम रह रहे हैं, वो क्यों अनइवन है? इसका मतलब है कोई ना कोई फोर्स तो होगी जो इस अनइवननेस को कॉज कर रही है। तो आज हम वही पढ़ने वाले हैं कि अर्थ की सरफेस पे जो अनइवननेस है, राइट, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो उसे अफेक्ट करती हैं। डोंट वरी, बहुत बेसिक पढ़ेंगे आज, राइट। अब ये तो मैंने आपको एक सिंपल सा एग्जाम्पल दे दिया है ना। एक मैं UPSC टाइप एग्जाम्पल देती हूँ आपको। डेजर्ट दिख रहा है यहाँ पे, तो इंडिया में जो हॉट डेजर्ट्स हैं ना, यानी कि जो राजस्थान और गुजरात वाले कुछ रीजन्स हैं, कहा जाता है, आपके एनसीईआरटी कहती है कि पहले जहाँ डेजर्ट है आज वो एक वाटर बॉडी हुआ करती थी, लेकिन आज वो डेजर्ट है, राइट। इसका मतलब है पहले सरफेस पे कुछ और था, अब सरफेस पे कुछ और है, सिंपल शब्दों में समझे तो। तो इसका मतलब है कि जो ये सरफेस ऑफ द अर्थ है, इसमें अगर चेंजेस हैं, जो चीज़ पहले वाटर बॉडी थी आज डेजर्ट है, इसका मतलब है कि कुछ फोर्सेस हैं जिसने अपना काम किया है तभी ऐसा हुआ है। सिंपल शब्दों में अगर समझे, let's not get into technicalities, तो सिंपल से शब्दों में कोई ना कोई फोर्स है जो अर्थ की सरफेस पे इन चीज़ों को बदल रही है ना, तो हमें वो फोर्स के बारे में पता होना चाहिए। ठीक है, बिफोर आई गो फॉरवर्ड कि एनसीईआरटी कहती है कि हमें कैसे पता भाई कि वहाँ पे आ, पहले वाटर बॉडी थी, तो एनसीईआरटी बोलती है भाई वहाँ पे ना मरीन डिपॉजिट्स पाए जाते हैं। मरीन का मतलब क्या है? जो कि ऐसी चीज़ें जो कि ओशन से एसोसिएटेड है, खारे पानी से, ओशन से। तो वही वो कहने की कोशिश कर रहे हैं कि ऐसी चीज़ें जो कि ओशंस में होनी चाहिए थी वो उन हॉट डेजर्ट्स में पाई जा रही है। इसका मतलब है कि पहले वहाँ ओशन हुआ करता था जहाँ आज डेजर्ट है। पहले क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, इसको याद रख लीजिएगा, आपके किसी टू मार्क्स के प्री में क्वेश्चन में काम आ सकता है, ठीक है। एनीवेज हम आगे बढ़ते हैं, हम फोर्सेस की बात कर रहे थे। तो इसका मतलब क्या है कि अर्थ के सरफेस को कुछ ऐसी फोर्सेस हैं जो कंटिन्यूअसली बदल रही हैं, ठीक है। जितना यहाँ पे फोर्सेस शब्द इंपॉर्टेंट है उतना ही सरफेस शब्द भी इंपॉर्टेंट है कि सारे के सारे चेंजेस अर्थ की सरफेस पे ही होने चाहिए, अर्थ की सतह पर ही होने चाहिए। अभी कौन कौन सी फोर्सेस हैं? दो फोर्सेस हैं जी, एक आपकी एक्सोजेनिक फोर्स है, एक आपकी एंडोजेनिक फोर्स है, ठीक है। अब कुछ टर्म समझ लो। जैसे ही मैं एक्सो बोलूंगी आप समझ जाओगे कि मैं आउटसाइड की बात कर रही हूँ, कुछ एक्सटर्नल फोर्स समझाऊंगी मैं आगे, फिलहाल आप टर्म समझ लो। जैसे ही मैं एंडो बोलूंगी आप समझ जाओगे अंदर से बात हो रही है, राइट। और जैसे ही मैं अर्थ की सरफेस की बात करूंगी, है ना, आप समझ जाओगे कि मैं कहीं ना कहीं जियोमॉर्फिक की बात कर रही हूँ। आगे जाके हम एक शब्द यूज करेंगे जियोमॉर्फिक, बस आप इतना याद रख लो कि इसका मतलब होता है earth surface. So what I am trying to tell you is कि अर्थ की सरफेस पे कुछ चेंजेस हो रहे हैं, या तो ये चेंजेस किसी एक्सटर्नल फोर्स से होंगे या अर्थ के अंदर ही कोई फोर्स होगी जो कि इन चेंजेस को कर रही है। पर ध्यान देना चेंजेस हमेशा सरफेस पे ही होंगे। तो अगर वो चेंज बाहर से हो रहा है, राइट, तो आप उसको बोलते हो एक्सो वाला चेंज। और अगर ये अर्थ के अंदर से कुछ चेंजेस होके सरफेस पे चेंज हो रहा है तो आप इसको बोलते हो एंडो वाला चेंज, ठीक है। सिंपल शब्दों में आगे समझते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक छोटी सी चीज याद रखना, व्हेनेवर आई से अर्थ, हमेशा ही एक ऐसा स्ट्रक्चर इमेजिन करना है आपने, राइट, कि अर्थ की सरफेस पे चेंजेस हो रहे हैं। सो दिस इज अर्थ की सरफेस। कभी भी अर्थ को ऐसा इमेजिन नहीं करना। कहने का मतलब क्या है, अगर मैंने बोला कि अर्थ की सरफेस पे हवा से चेंजेस हो रहे हैं, अगर आप इसको इमेजिन करो तो आपके दिमाग में क्या आता है, अच्छा मेरे घर के बाहर जो हवा चल रही है। नहीं, आपको ऐसा इमेजिन करना है कि एक सर्कल है, राइट, जो हम ग्लोब को करते हो और ग्लोब के आसपास हवा चल रही है, उससे अर्थ की सरफेस पे चेंजेस है। ये पूरी अर्थ की सरफेस ही है जो आपको नजर आ रही है, राइट। तो ऐसे इमेजिन नहीं करना है, फ्लैट गोल इमेजिन करना है। सिमिलरली अगर मैंने बोला कि अर्थ की सरफेस पे पानी की वजह से कुछ चेंजेस है ना, बाढ़ आ गई, चेंजेस हो गए, तो अब आपको गोल अर्थ इमेजिन करनी है और ये पूरी आपकी अर्थ की सरफेस है, ये सरफेस इमेजिन करनी है, ना कि जिस ज़मीन पे आप खड़े हो, तभी चीज़ें समझ में आएंगी।
इसका मतलब क्या है कि ये आपकी अर्थ है, ये पूरी अर्थ की सरफेस है। तो बाहर से जो भी फोर्सेस आई, मतलब जो कि इसकी सरफेस पे बाहर से एक्ट कर रही है, फॉर एग्जांपल विंड एक्ट कर रही है इस तरह से, या पानी एक्ट कर रहा है इसके ऊपर, वो सारी क्या कौन सी फोर्सेस हैं, वो सारी कौन सी हैं आपकी एक्सोजेनिक फोर्सेस हैं। ठीक है, इसका मतलब है एक्सोजेनिक फोर्सेस क्या होती हैं, ऐसी फोर्सेस जो कि अर्थ की सरफेस के ऊपर से काम कर रही हैं, राइट, एब्सोल्युटली इसके ऊपर से काम कर रही है, for example wind and water. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैंने पानी इमेजिन कर दिया कि ये अर्थ की सरफेस के ऊपर मान लो बाढ़ आ गई तो दिक्कतें आ गई। अब ऐसे इमेजिन नहीं करना है आपको, आपको कुछ इस तरह से इमेजिन करना है कि बाढ़ आ गई तो अर्थ की सरफेस पे ऊपर ऊपर ही चेंजेस हो गए। So this is your exogenic forces. ठीक है, सिंपल था। अब मान लो मैंने बोला कि पहले इस रीजन में पानी नहीं था, अब यहाँ पानी आ गया, तो मुझे लैंड ऐसा इमेजिन नहीं करना है, मुझे सर्कल इमेजिन करना है और कहना अच्छा यहाँ पे चेंजेस आ गए, अर्थ की सरफेस पे ऊपर ही कुछ चेंजेस हो गए जिनसे कि जियोमॉर्फिकली या फिर अर्थ की सरफेस पे चेंजेस आ गए, तो वो क्या थे आपके एक्सोजेनिक फोर्सेस थे। फॉर एग्जाम्पल विंड से चेंज आ गए, वाटर से चेंज आ गया। ठीक है, जो चीज़ मैंने आपको समझाई। अब एंडोजेनिक फोर्सेस क्या होती हैं? एंडोजेनिक वो चीज़ें होती हैं <clears throat> या ऐसी फोर्सेस हैं जो अर्थ की सरफेस के अंदर से एक्ट करती हैं। कहने का मतलब क्या है, अगर आप अर्थ का एक पार्ट यहाँ से काट लो तो अंदर बहुत सारा वॉल्केनो भरा हुआ है, राइट, बहुत सारी हीट भरी हुई है, नॉट वॉल्केनो, रादर अगर आप इसे कहो मैग्मा भरा हुआ है, बहुत सारी हीट भरी हुई है, बहुत सारे एलिमेंट्स हैं जो कि मोल्टन फॉर्म में है। तो जब कोई भी एनर्जी अर्थ के अंदर से बाहर की तरफ इस तरह आए, राइट, ये एनर्जी बाहर की तरफ इस तरह आए कि ये जो बाहर की सरफेस है यहाँ पे चेंजेस कर दे, राइट, तो वो फोर्सेस क्या कहलाएगी आपकी, एंडोजेनिक फोर्सेस, राइट। तो इसको एक और बार समझते हैं। मान लो कि अर्थ के अंदर से वोल्केनो बाहर आ रहा है, राइट, या अर्थ के अंदर से अर्थक्वेक आ रहा है, राइट, तो वो फोर्सेस कौन सी होंगी, एंडोजेनिक फोर्सेस होंगी। ऐसी फोर्सेस जो चेंजेस तो अर्थ की सरफेस पे कर रही हैं, लेकिन उनका ओरिजिन क्या है, अर्थ के अंदर से। ये जो वोल्केनोज हैं, ये जो मैग्मा है, ये जो हीट है, इसकी वजह से ये चेंजेस हो रहे हैं। ठीक है, जैसा कि मैं कह रही थी कि अर्थ को अगर आप काटोगे, है ना, जिस जिस देखने में वन फोर्थ, तो ये जितनी भी हीट जैसे ही बाहर आएगी, इसकी वजह से जब भी चेंजेस होंगे, आप उनको क्या कहोगे, वो चेंजेस अर्थ की सरफेस पे किस वजह से हो रहे हैं, एंडोजेनिक फोर्सेस। अब आप कहोगे अच्छा अगर ये हीट बाहर आ गई तो चेंज कैसे हो रहा है अर्थ की सरफेस पे? यहाँ देखो, ये मैग्मा आया बाहर अर्थ की सरफेस पे, है ना, ये अंदर था और ये अर्थ की सरफेस है। अब यहाँ पे मैग्मा इकट्ठा हो गया, इकट्ठा हो रहा है, हो रहा है, और यहाँ पे इकट्ठा हो गया है। इवेंचुअली जब ये मैग्मा ठंडा हो जाएगा तो यहाँ पे क्या बन गया, आप देख रहे हो, माउंटेन की फॉर्मेशन हो गई। इसका मतलब है अर्थ के अंदर से जो फोर्स आई थी, है ना, जैसे ही वो उसकी वजह से अर्थ की सरफेस पर लावा इकट्ठा हुआ, ठंडा हुआ, माउंटेन बन गया। इसका मतलब है पहले वहाँ प्लेन लैंड था, अब वहाँ बन गया माउंटेन। इसका मतलब है अर्थ की सरफेस पे चेंजेस हुए, और ये किस वजह से हुए? इन फोर्सेस की वजह से जो कि अर्थ के अंदर से आ रही हैं। तो ऐसी फोर्सेस क्या कहलाएंगी? एंडोजेनिक फोर्सेस कहलाएंगे। कौन सी फोर्सेस हैं, क्या है, इवेंचुअली हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। आज बस आप बेसिक समझ लो, ठीक है। इसका मतलब है अगर मुझसे पूछ लिया जाए कि जो एंडोजेनिक फोर्सेस हैं जो अर्थ के अंदर से आ रही हैं, इनका सोर्स क्या है, ये क्यों हो रही है, तो आप क्या बोलोगे कि अर्थ के अंदर जो हीट है उस वजह से ये चेंजेस हो रहे हैं। बिकॉज ये जो फोर्सेस हैं, ये जो वोल्केनोज आ रहे हैं या अर्थक्वेक्स आ रहे हैं, कहीं ना कहीं इनका ओरिजिन क्या है? अर्थ के अंदर की जो हीट है। तो आप देख रहे हो, ऑल्दो आपको कन्वेक्शनल करंट थ्योरी नहीं पढ़ाई मैंने, कोई भी थ्योरी नहीं पढ़ाई, बट बेसिक से ही आपका आंसर हो गया। तो ऐसे ही हम बेसिक से कोशिश करेंगे कि आपके आंसर्स आ जाए, ठीक है। अब एंडोजेनिक फोर्सेस भी दो तरह की होती हैं, एक होती है स्लो, एक होती है सडन, ठीक है। सडन कौन सी होगी? एकदम से वोल्केनो आ गया तो क्या हुआ, सडनली कुछ चेंजेस की तरफ बढ़ गए हम। कुछ स्लो चेंजेस होते हैं, है ना, कि जैसे माउंटेन बनता है बनता है, ये तो नहीं है ना कि एक दिन में वोल्केनो आया और कल ही सूख गया या कल ही ठंडा हो गया। It takes a lot of years. So कुछ स्लो प्रोसेसेस भी हैं जो कि वोल्केनोस इवेंचुअली माउंटेन्स बनाते हैं, ठीक है। इसका मतलब है हमें दो चीज़ें पता है कि ये अर्थ है और अर्थ के सरफेस पे ही सारे चेंजेस हो रहे हैं, राइट। लेकिन जो चेंजेस एक्सटर्नल एजेंट्स की वजह से हैं, फॉर एग्जांपल विंड, वाटर, वो कौन से फोर्सेस हैं? एक्सोजेनिक फोर्सेस। और ऐसे चेंजेस जो कि अंदर से चीज़ों की वजह से आ रहे हैं, फॉर एग्जांपल वोल्केनो हो गया, अर्थक्वेक हो गया, वो क्या कहलाती है? एंडोजेनिक फोर्सेस कहलाती हैं। सिंपल था, कोई डिफिकल्टी की बात नहीं है। चलो, इसका मतलब है अब हम आंसर करते हैं कि अर्थ की सरफेस अनइवन क्यों है, क्योंकि कॉन्स्टेंटली अर्थ की सरफेस पे कुछ एंडोजेनिक चीज़ें हो रही हैं और कुछ एक्सोजेनिक चीज़ें हो रही हैं और इन फोर्सेस की वजह से चेंजेस आ रहे हैं। सिंपल था, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसका मतलब है कि अर्थ की क्रस्ट, अर्थ का जो सरफेस है, it is constantly evolving. Evolving why? Because of certain endogenic forces which are coming from below the earth, inside the earth, or due to certain exogenic forces which are coming from the surface or from the outside regions of the earth. Simple था, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे दो हम टर्म समझते हैं, बेसिक तो हमने समझ लिया। एक टर्म है आपकी जियोमॉर्फिक एजेंट, एक है आपकी जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस, ठीक है। जियोमॉर्फिक क्या होता है? जियोमॉर्फिक का मतलब है related to the earth surface. यहाँ पे हम यही तो पढ़ रहे हैं कि जो भी ऐसे प्रोसेसेस हैं which are related to the earth surface, वो क्या होते हैं? जियोमॉर्फिक होते हैं। यहाँ पे हमने जितने एंडोजेनिक एक्सोजेनिक चेंजेस पढ़े, हमने अर्थ की सरफेस पे ही तो पढ़े, राइट। इसका मतलब है कि चाहे कोई भी फोर्स हो, अगर वो अर्थ की सरफेस पे चेंजेस कर रही है तो आप कहोगे ये तो जियोमॉर्फिक प्रोसेस है। अब ये चेंजेस कैसे हो रहे हैं? वाटर से हो रहे हैं, विंड से हो रहे हैं, वोल्केनोज से हो रहे हैं। तो ये जितनी भी चीज़ें चेंज कॉज करेंगी ये एजेंट्स कहलाती हैं। फॉर एग्जाम्पल, मुझे घर खरीदना है तो मैं रियल एस्टेट एजेंट के पास जाती हूँ। इसका मतलब है कोई भी प्रोसेस करने में जो चीज़ हेल्प कर रही है वो उसकी एजेंट है। इसका मतलब है अर्थ सरफेस को चेंज करने में जो भी चीज़ काम आ रही है, for example wind, water, anything, right, वो क्या है, उसकी एजेंट है, जियोमॉर्फिक एजेंट है। तो बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है आपको, which of the following are geomorphic agents, simple सवाल आया तो, तो आपको समझ में आ जाएगा विंड वेव्स वगैरह की बात हो रही है। इसको हम डिटेल में आगे वाली क्लासेस में करेंगे, आज जब बात आप बेसिक समझ लो। अभी जितना भी प्रोसेस हो रहा है, विंड ने तो अपना काम कर दिया है ना, वेव ने अपना काम कर दिया, करंट ने अपना काम कर दिया, पर ये जो पूरा प्रोसेस है होने का, हर एक चीज़ से जो भी चेंजेस हो रहे हैं उसका नाम अलग है। वेदर की वजह से अगर चेंजेस हो रहे हैं उसको वेदरिंग कह रहे हैं। इसी तरह हर एजेंट की वजह से जो प्रोसेस होगा, जो चेंज होगा, उस प्रोसेस का अपना एक नाम है जो कि हम आगे लेक्चर्स में पढ़ेंगे। ठीक है जी, सिंपल था, समझ आ गया। तो अगर आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाए एजेंट कौन कौन से, आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, प्रोसेस कौन से हैं ये हम इवेंचुअली आगे लेक्चर्स में पढ़ेंगे। ठीक है, अब एक क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, कि which of the following forces contribute to endogenic geomorphic processes, कि इसमें से एंडोजेनिक प्रोसेस कौन सा है। ठीक है, तो अब देखो दो ऑप्शन देता है, एक कह रहा है heat from the origin of the earth, primordial heat, और दूसरा कह रहा है वेव्स एंड ओशन करंट्स। कह रहे हैं ये जो प्राइमोर्डियल हीट है ये एंडोजेनिक है या फिर waves and ocean current endogenic है। अब इसको आंसर करते हैं। जैसे ही मैंने वेव्स और ओशन करंट्स कहा, आपको अर्थ गोल आप इमेजिन करोगे और आप इमेजिन करोगे ये सारा तो इसकी सरफेस पे हो रहा है, बाहर से हो रहा है, इसका मतलब वेव्स और ओशन करंट क्या है, एक्सोजेनिक है, राइट। और क्वेश्चन में क्या बोला था, एंडोजेनिक बोला था। जैसे ही मैंने प्राइमोर्डियल हीट की बात की, आपको ये डायग्राम याद आना चाहिए कि अंदर से हीट बाहर की तरफ आ रही है, यानी कि अर्थ के अंदर से चेंज हो रहे हैं, तो आप बोलोगे भाई ये तो एंडोजेनिक फोर्सेस है। तो अगर आपको आंसर किया जाए तो आप एंडोजेनिक में क्या बोलोगे, आप बोलोगे भाई वेव्स तो एक्सोजेनिक थी, राइट, क्योंकि वो बाहर की थी, लेकिन जो हीट थी वो अर्थ के अंदर से आ रही थी, तो आपका आंसर क्या है, ओनली वन। समझ में आपको? चलो बहुत सिंपल सी चीज़ें करेंगे <clears throat> ताकि आप इजीली आंसर कर पाओ। ठीक है जी, चलो that was all for the lecture. Next lecture में इसको पूरा हम डिटेल में करेंगे, एंडोजेनिक कौन से प्रोसेस होते हैं, एक्सोजेनिक कैसे होते हैं, क्या क्या इनमें मैकेनिज्म्स होते हैं एंड एवरीथिंग। ठीक है, next Monday. So if you're a 2020 aspirants और आप अपने प्री के मार्क्स को बढ़ाना चाहते हो, because ultimately if you don't clear pre there is going to be no mains. तो अगर आपको थोड़ा सा भी लगता है that you want to work on your prelims, there are courses, but if you think you already prepared for free, you can always go for the writing module. ठीक है जी, इसके अलावा Uh, <clears throat> अगर आप 2021 के एस्पिरेंट हैं तो let me tell you again कि सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, लेकिन रिबेट्स की, डिस्काउंट्स की आज लास्ट डेट है। You will have to see if you really want to enroll. Best part is कि आप घर बैठे इन सब कोर्सेज को समझ सकते हैं। एंड द काइंड ऑफ समय जो आजकल चल रहा है, you better go for such courses because ये लॉन्ग रन में they help you a lot. ठीक है, तो पीसीएम बैचेस हैं, बेस्ट पार्ट इज इंस्टॉलमेंट्स हैं, एसेज के लिए बैच हैं, ऑप्शनल्स हैं, and there are lot of combinations. तो इन सब पे आप ध्यान दे सकते हैं। And if you want to enroll and also save some money, today would be your last date. ठीक है जी। ऑल्सो अगर आप इनमें से कोई भी कोर्स लेते हैं, ध्यान दीजिएगा हम आंसर्स इवैल्यूएट भी करते हैं, which also helps you to increase your productivity. Apart from this, अगर आप कोई भी कोर्स लेना चाहते हैं, आप Sleepy.Classes.com पे जा सकते हैं, वहाँ आपको मिल जाएंगे। And if you want to see कि हम किस तरह पढ़ाते हैं ना, lot of people ask for demo lectures, पूरा चैनल डेमो लेक्चर है जी, आप कोई भी लेक्चर चेक करके you can make your decision. ठीक है जी। And if you want to download certain PDFs, या तो आप Sleepy.Classes.com पे जाइए या हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कीजिए, दोनों ही जगह हम इसे शेयर करते हैं। ठीक है जी, सिंपल था। चलो देन, ओके दोस्तों, बाय बाय।